Spice Money पर अभी aeps विड्रॉल करने पर इसमें टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन को कंप्लीट करना होता है एजेंट को, और इसमें चार्जेस कटेगा अभी टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन करने पर। aeps विड्रॉल पे क्लिक करने के बाद इसमें देखिए आधार बेस ऑथेंटिकेशन, इसमें देखिए टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन को कंप्लीट करना होता है। उसके बाद ही कस्टमर का हम अमाउंट वगैरह चेक कर सकते हैं और बैलेंस वगैरह। इसमें प्रोसीड पे क्लिक करने के बाद इसमें यहाँ पर देखिए रिटेलर का इसमें आधार कार्ड नंबर को डालने के बाद ही I accept to Aadhaar consent पे सिलेक्ट करके इसमें बॉक्स को इस तरह से सिलेक्ट करके यहाँ पे आधार नंबर डाल के एजेंट का रिटेलर का इसमें देखिए अभी चार्जेस काटेगा। aeps spice money वॉलेट पे बैलेंस होना चाहिए। यहाँ पर देख सकते हैं टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन करने पर aeps में चार्जेस काटेगा जीरो पॉइंट नाइन्टी फोर पैसा इसमें काटेगा। डेली बेसिस पर यहाँ पे आधार बेस ऑथेंटिकेशन करना होता है टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन, इसलिए यहाँ पे चार्जेस काटेगा। इसमें देखिए डिवाइस बायोमेट्रिक डिवाइस यहाँ पे L zero L one device new device वगैरह आ चुका है। मोर्फो का भी L one L zero device और यहाँ पर देखिए स्टारटेक वगैरह सारी के सारी इसमें L one device new device आ, आ चुका है। कोई सा भी एक डिवाइस को इस तरह से सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे सिलेक्ट करने के बाद इसमें रिटेलर का आधार नंबर डाल के बॉक्स को सिलेक्ट करके इसमें जीरो पॉइंट नाइन्टी फोर पैसा इसमें काटेगा पर डेली बेसिस पर इसमें काटेगा। इसमें स्कैन फिंगर पे हम क्लिक कर लेंगे इस तरह से आधार नंबर देने के बाद, और इस तरह से रिटेलर का फिंगर हम दे देंगे। देने के बाद इसमें देखिए रिटेलर का two factor authentication done successful हो चुका है। और इस तरह से टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन करने पर इसमें डेली इसमें टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन करते हैं तो डेली चार्जेस काटेगा और उसमें बैलेंस इंक्वायरी चेक वगैरह कर सकते हैं। इसमें विड्रॉल वगैरह इसमें देखिए ऑल बैंक पे क्लिक करके इसमें बहुत सारा बैंक इसमें सर्च कर सकते हैं। यहाँ पे नाम से भी इस तरह से सर्च करके इसमें बैंक को सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक, इसको बैंक सिलेक्ट कर लेंगे। सिलेक्ट करने पर इसमें आधार नंबर डाल देंगे और इसमें मोबाइल नंबर को डाल देंगे। मोबाइल नंबर देने के बाद कितना अमाउंट विड्रॉल करना है वो अमाउंट को हम दे सकते हैं इस तरह से। और इसमें I accept पे ये बॉक्स को इस तरह से सिलेक्ट करके यहाँ पे कोई सा भी एक बायोमेट्रिक डिवाइस को सिलेक्ट कर लेंगे। सिलेक्ट करने के बाद इसमें स्कैन फिंगर पे क्लिक करके यहाँ पे ट्रांजैक्शन करके हम दिखाएंगे। इस तरह से बैंक को सिलेक्ट किया है और यहाँ पे पूरा डिटेल भर लेंगे। इस तरह से हमने आधार नंबर, मोबाइल नंबर और अमाउंट डाल के इसमें स्कैन फिंगर पे क्लिक करके कॉन्फर्म पे हम क्लिक कर लिया है। कॉन्फर्म पे क्लिक करने के बाद इसमें इस तरह से कस्टमर का फिंगर ले लेना है। कस्टमर का फिंगर लेने के बाद इसमें अभी एजेंट का ऑथेंटिकेशन करना होगा। ट्रांजैक्शन को कंप्लीट करने के लिए रिटेलर को रिटेलर का इसमें आधार नंबर डाल के इसमें बॉक्स को सिलेक्ट करके I accept to Aadhaar consent पे सिलेक्ट करके इसमें स्कैन फिंगर कर लेंगे। रिटेलर का आधार नंबर देने के बाद बॉक्स को इस तरह से सिलेक्ट कर लिया है और इसमें स्कैन फिंगर पे हमने क्लिक कर लिया है। स्कैन फिंगर पे क्लिक करने के बाद रिटेलर का इस तरह से फिंगर को कैप्चर कर लेना है। फिंगर को कैप्चर करने के बाद इसमें देखिए इस तरह से Spice Money से ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल हो।
हो जाएगा। और इस तरह से Spice Money से ट्रांजैक्शन करके दे सकते हैं कस्टमर से। यहाँ पर देख सकते हैं हमने कैश विड्रॉल सक्सेसफुल विड्रॉल कर लिया है aeps से। और टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन करने पर इसमें चार्जेस कटेगा, वॉलेट में बैलेंस होना चाहिए। यहाँ पर नीचे पे देखिए, यहाँ पे हिस्टोरी का ऑप्शन होगा, यहाँ पे हिस्टोरी में क्लिक कर लेना है। इसमें हम हिस्टोरी पे क्लिक कर लिया है। हिस्टोरी पर क्लिक करने के बाद इसमें देखिए aeps two factor authentication करने पर जो चार्जेस काटा है यहाँ पर देख सकते हैं जीरो पॉइंट नाइन्टी फोर पैसा, इस तरह से लगभग एक वन रुपीज़ का इस तरह से अमाउंट चार्जेस काट लेगा टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन करने पर। aeps का टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन चार्जेस इसमें देख सकते हैं। और हमने अभी कैश विड्रॉल किया था, ठीक है। और इसमें जो भी कमीशन मिला है यहाँ पे aeps का कमीशन और यहाँ पर टीडीएस जो काटा है अभी। और इसमें देखिए aeps two factor authentication इसमें पर डे को, इसमें डेली को हम करना होता है, उसके बाद ही ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। इसीलिए यहाँ पे अभी न्यू यहाँ पे हर एक कंपनी पे ये लागू कर दिया है aeps का टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन करने पर लगभग एक वन रुपीज़ का चार्जेस काटेगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं Spice Money वॉलेट में बैलेंस होना चाहिए। और इस तरह से अगर बैलेंस वगैरह नहीं है तो आप यहाँ पे aeps विड्रॉल वगैरह नहीं कर सकते, टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन कंप्लीट नहीं होगा। इसीलिए क्या करना है, वॉलेट में बैलेंस रख के ही ट्रांजैक्शन वगैरह कर लेना है और इस तरह से aeps का काम कर सकते हैं।